हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू पावप्लान गुरुजी, इस वीडियो में हम डिसकेशन करने बले हैं, एक पावप्लान इंटर्वी में पूछे गए, बॉयलर से रिलेटेट, एक बेरी बेरी इंपोर्टन कुछें के बारे में, रिशेंटली एक कुछें हिंडल को पावर से गया था, तो चेलिए कुछें को हम ध्यान पूर्बग सुन लेता हैं, कि कुछें क्या था, कुछें था कि एक बॉयलर में, जो अनबंड फरमेशन होता है, ओ अनबंड फरमेशन को आप कैसे कंट्रोल कर पाएंगे, उसके साथ साथ ये किसी लिए क्रेट होता है, अनबंड तो इस कुस्चन का अंसर हम इस वीडियो में जानेगे तो कुस्चन का अंसर जनने के लिए आप वीडियो को स्किप ना करके आँदे तक देखते रहिए ये ये वह ला वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो इसको लाइक शाद जरू किजिएगा ये आप चैनल पर पहली ब कारण हो सकता है क्योंकि यदि हम कारण जानेगे तो उसको कंट्रॉल करने से ऑटो네 अंबनन जो है वो में हो जाएगा वो चलिए जानते हैं वसकता है का अंबनन फरमेशन अने का कारण एक बॉयलर में तो number one में क्या होगा number особенно में होगा लेस एक्सेस एया ओके एक्सेस एया कम होने के कारण एक बोईलर में अन्बन फरमेशन होता है नमबर टू में मोइस्टर कंटेंट इन फ्ट्राइब हों एक लिए नमबर टू में यह ड्रैप्ट अंबलंस होगा ऑगे क्यों की ड्रैप्ट अंबलन्स होने से जो फ्ट्रू आं फईरिंग कर रहे है यह केरी उभर करके लेता है जहां हम अनबंड का सेंपूल को कलेक्ट करते हैं समझ गया तो ज्यादा तर जो कोल्ट फायर वोलर है वो यह स्वी का हस्ट फिल्ट से संपूल कलेक्ट होता है तो वहां पे आपको मिल जाएगा अनबंड ओके तो ड्यू टू अन्बालांस्ट ड्राप्ट क्लियर नंबर फॉर में यह जो फ्विल फायरिंग हम करते हैं जादा था कोल्ट फायर वोलर में यदि कोल्ट का साइज रेकॉंडेट साइज से कम रहेगा छोटा हो जाएगा तो इजिली उसको आईडी फैन घीच के ले जाएग समझ गया आप तो क्या बोलेंगे लेस लेस वेल साइज फैल साइज काम होने के कारण नंबर फाइब में थ्री टी टाइम टेंपरेचर टार्बूलेंस यदि ये तीनो प्रोपोली नहीं मेंटन होगा एक फर्नांस का इंसाइड में तो इसके चलते आनबंड क्रियेट होना सुनिस्चीत है नोट एक्चीबिंग थ्री टी क्लियर हो गया है आर क्या रहे गया नंबर शिक्स में नंबर शिक्स में क्या होगा ना ये दी फ्वेल जो फ्वेल हैं फाइरिंग कर रहे हैं वोलर में ये दी उसमें आस कंटन्ट ज्यादा रहेगा क्लियर होगे मोर आस कंटन्ट इन फ्वेल तो ये छेट हो पॉइंट है जिस पॉइंट के कारण एक बॉइलर में अनबंट फर्मेशन होता है और ये सारे पॉइंट को आप कंट्रोल करके या इसको फोकस करके एक बॉइलर में जो अनबंट फर्मेशन होता है उसको आप मिनिमाईज कर पाएंगे ओके तो इसका अंसर आप ठीक इसी तरह से देना है यह दी आपको यह वाला कुश्चन पूछा जाएगा तो उमीद करता हूं दोस्तो इस वीडियो देखने के बात आप आसानी से इस कुश्चन का अंसर देख पाएंगे तो रेता हूं दोस्तो थैंक्यू बात